नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियोस से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली कैसे देख और कुंडली देखते वक्त क्या क्या देख, तो बहुत सी चीजें मैंने आपको बताई कि कुंडली देखते वक्त क्या क्या देखना चाहिए। उसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया कि यदि कोई जातक आकर आपसे कुछ पर्टिकुलर प्रश्न करता है कि मुझे ये लाभ होगा या नहीं होगा, मैं पैसा लगाऊं, इन्वेस्टमेंट करूं तो लाभ होगा या नहीं होगा, तो उसके बारे में भी मैंने आपको बताया कि उसको भी कुंडली में डी वन चार्ट के अंदर और गोचर में कैसे देख। तो उसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए अभी भी हमारे कुछ क्वेश्चन आंसर सेशन चल रहा है। तरह तरह के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि जातक तो जब भी आता है आपके पास पत्रिका लेके तो उसके माइंड में बहुत तरह के क्वेश्चंस होते हैं, तो उन सब क्वेश्चंस को हम कैसे जवाब दें ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब जैसे कोई आता है आपके पास, आके आपसे पूछता है, साहब मेरा बताइए कि मेरा जो भाग्य उदय है वो मेरे इसी देश में होगा, पास के देश में होगा या दूर के देश में। अब ये कैसे बताएं? देखिए, बहुत ऑथेंटिक तो नहीं, लेकिन फिर भी बहुत कुछ है बताया गया है जो शास्त्रों वो बताया गया है। आज की डेट में कितना वैलिड है ये देश काल परिस्थिति के हिसाब से आपको देखना होगा, लेकिन शास्त्रों में जो इसका जिक्र किया गया है उस जिक्र में यही कहा गया है कि भाग्येश या भाग्य कारक, हमने पढ़े हैं आत्मकारक, अमात्य कारक, इस तरह के जैमिनी पद्धति में, तो ऐसे ही भाग्य कारक होता है। तो भाग्येश यानी नवे भाव का स्वामी या भाग्य कारक जो भी हो वो चर राशि में हो, नवे भाव का स्वामी चर राशि में हो तो दूर के देश, स्थिर राशि हो तो स्वदेश, और द्विस्वभाव राशि में हो तो पास के देश। चर राशि, स्थिर राशि और द्विस्वभाव राशि ये हम सब जानते हैं। चर राशि हमारी एक चार सात दस होती है, जो हमारी चर राशि होती है। स्थिर राशि हमारी दो पांच आठ ग्यारह होती है। उसके बाद नीचे हमारी द्विस्वभाव राशि आती है। तो चर, स्थिर और द्विस्वभाव तीन तरह की राशि होती है। उसमें उन्होंने बिल्कुल सिंपल दिया है कि भाग्येश यदि आपका चर राशि में है तो दूर के देश में, और अगर स्वयं स्थिर राशि में है तो स्वदेश में, और द्विस्वभाव राशि में है तो पास के देश में उनकी भाग्य उदय होता है। भाव संबंधी फल अच्छा कब मिलता है? कोई आपसे पूछे कि भाई भाव के फल अच्छे कब मिलेंगे, तो आपको एक चीज और भी देखनी, आपको ये देखना चाहिए कि डी वन चार्ट का, डी वन चार्ट मतलब जन्म कुंडली, जन्म कुंडली का भावेश जिस नवांश में, जन्म कुंडली का भावेश, सपोज कीजिए चौथे भाव का स्वामी की बात कर रहे हैं, तो चौथे भाव का स्वामी जिस नवांश में हो डी नाइन चार्ट में, उसका स्वामी, मान लिया चौथे भाव का स्वामी मकर नवांश डी नाइन चार्ट, तो उसका स्वामी कौन हुआ? शनि। अगर शनि आपकी कुंडली में बलवान है तो चौथे भाव के भावेश की वृद्धि है। सिंपल देखना है कि डी वन भावेश जो होता है डी वन चार्ट का, वो आपने देखना है कि वो किस नवांश में है और उस नवांश का स्वामी कौन है। अगर यदि यदि वो बलवान है तो डी वन चार्ट के जिस भाव के स्वामी के बारे में आप स्टडी कर रहे हैं वो भाव का स्वामी बहुत बलवान हो जाएगा। इसी प्रकार से डी वन चार्ट का भावेश, सपोज कीजिए कि आप सातवां भाव देख रहे हैं, विवाह का भाव देख रहे हैं, अगर वो जिस राशि में, वो मान लिया आपके सातवें भाव का स्वामी जो शुक्र बनता है और शुक्र आपका चला गया है तीन नंबर राशि में, मिथुन राशि, तो मिथुन का स्वामी कौन हुआ? बुध। तो अगर बुध बली होगा तो सातवां भाव भी आपका बली हो जाएगा, क्योंकि आप ऐसे इंसान के घर में बैठे हैं जो खुद भी बली है। तो ये भी आपको ध्यान रखना, थोड़ा सा नजर इस पे भी डाल लीजिए कि जब भी आप भाव, भावेश या कारक के बारे में स्टडी करें तो हल्की नजर इस बात पे भी डालनी चाहिए कि भाव का जो स्वामी, जिस भाव की आप स्टडी कर रहे हो, वो किस राशि में बैठा है और उस राशि का अधिपति जिस राशि में वो बैठा है कुंडली में बलवान है या नहीं, एक तो ये। दूसरा ये कि भाव का स्वामी किस नवांश में बैठा है डी नाइन चार्ट, और उस नवांश का अधिपति, नवांश का स्वामी डी वन चार्ट में बलवान है कि नहीं। डी नाइन चार्ट में कुछ नहीं देखना है आपने, डी नाइन चार्ट में दृष्टि वृष्टि कभी आप देखने लगे वो सब चीजें मत देखिए, वो डी वन चार्ट में देखिए। डी वन चार्ट में वो बलवान है तो आप कह सकते हैं कि वो वाला जिसके बारे में आप स्टडी कर रहे हैं, जिस भाव के बारे में, जिस वो भाव मजबूत हो जाए। उसके बाद एक क्वेश्चन बहुत आता है कि जी मुझे, मैं घर कब खरीद पाऊँ या मैं जमीन कब खरीद पाऊँ। वो आदमी घर खरीदने के, देखिए पहली चीज तो ये कि घर खरीदने की फिराक में होना। नॉर्मली क्या होता है कि लोग वैसे ही पूछ लेते हैं कि साहब मेरा घर कब होगा, आप ये बताइए। अब देखिए डिपेंड करता है घर होना, घर होना डिपेंड करता है कि आपके पास इतना पैसा है अवेलेबल नहीं है, आप जो बाकी का पैसा है आप वो लोन ले सकते हैं या नहीं है। जब आप ये सोच लेते हैं कि भाई अब मेरे पास कुछ पैसा है और कुछ मैं लोन ले सकता हूँ, घर ले सकता हूँ, फिर आप कुंडली के से देख सकते हैं कि आपको घर का लाभ कब होगा, क्योंकि आप सीरियस है, आप लेना ही नहीं चाह रहे हैं अभी, अभी आपके पास पैसा ही नहीं है बिल्कुल भी, ना आपको लोन मिल सकता है, तो आपको केवल दशा बताई जा सकती है कि भाई ये दशा है, इस समय योग है आपके घर लेने का, अगर आप लेना चाहें तो घर ले। तो ऐसे ही जन्म कुंडली में जब लग्नेश, जन्म कुंडली का लग्नेश देखिए कौन है, डी वन चार्ट, आप ये देखिए कि जन्म कुंडली का लग्नेश कौन है। सपोज कीजिए लग्नेश है बुध, और चतुर्थेश कौन है ये ये चेक कीजिए, चतुर्थेश कौन है ये भी चेक करिए। तो लग्नेश और चतुर्थेश का योग अगर गोचर में होगा और चौथे भाव की दशा होगी तो आप संपत्ति ले सकते, कार्य सिद्धि, दशा अंतर दशा भी होनी चाहिए, मतलब चौथा भाव एक्टिव होना चाहिए। चौथा भाव प्रॉपर्टी का भाव है, चौथा भाव भवन का भाव है, चौथा भाव सुख और मातृ सुख का भाव है, तो चौथा भाव भी आपका एक्टिव होना चाहिए। नंबर वन, पहली कंडीशन तो ये कि आपका चौथा भाव एक्टिव हो, चाहे वो किसी ग्रह से ग्रस्त होकर एक्टिव हो, जिस ग्रह की दशा चल रही है, या दशा स्वामी जो ग्रह जिसके की दशा है वो उस भाव का स्वामी हो, चौथा भाव एक्टिव होना चाहिए। और नंबर ये कि लग्नेश, कुंडली का लग्नेश जो है और चतुर्थेश यानी चौथे भाव का स्वामी गोचर में, गोचर कुंडली में अगर एक दूसरे से मिल रहे हैं तो आप हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी खरीद। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर, ये ध्यान रखना है आपको। एक चीज इसमें ये भी बताई गई है, बहुत सिंपल चीज बताई गई है, कोई भी ग्रह जब लगन में गोचर वस जाता है, मान लिया शनि है, बुध है, मंगल है, आपने एक तरफ डी वन चार्ट बनाया हुआ है, एक तरफ आपकी गोचर कुंडली बनी हुई है, लगन के हिसाब से ही बनी है, जो डी वन में लगन है उसके हिसाब से ही आपकी गोचर कुंडली। तो किसी भी भाव का स्वामी या कोई भी ग्रह जब लगन में जाएगा, अगर वो जन्म कुंडली में शुभ है तो वो शुभ रिजल्ट करेगा और जन्म कुंडली में अशुभ है तो अशुभ परिणाम करेगा। इसके लिए एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल क्या है कि सपोज कीजिए सिंह लगन की कुंडली है तो छठा भाव का स्वामी बनता है शनि, सिंह लगन की कुंडली है, छठे भाव का स्वामी बनता है शनि, और शनि जो है कुंडली के अंदर मान लिया नीच का बैठा हुआ है, और जब गोचर में शनि लगन में जाएगा, लगन जो लगन है चार नंबर लगन है या पांच नंबर लगन है, जब शनि गोचर में उस लगन में जाएगा तो शत्रुता या रोग पैदा करेगा। इसी प्रकार सभी ग्रहों के लिए आपको देखना है कि कोई भी ग्रह जब लगन में गोचर वस जाता है, यदि जन्म कुंडली में वो शुभ हो तो शुभ परिणाम देता है, यदि जन्म कुंडली में वो अशुभ हो तो अशुभ परिणाम देता है। जो शनि का एग्जाम्पल हमने लिया वो जन्म कुंडली के लिए अशुभ था, क्योंकि शनि नीच गोचर में नी, नीच का बैठा हुआ था शनि जन्म कुंडली में, और गोचर में जब वो लगन में गया तो शत्रुता या रोग पैदा करेगा। तो इस तरह के कुछ फॉर्मूलेज हैं जो आपको याद रखने हैं। आशा करता हूं आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा सूचना है कि नवंबर के महीने में हम लोग एडवांस astrology का कोर्स चलाने जा रहे हैं, जो आप में से जो भी इंटरेस्टेड हो दिए गए फोन नंबर पर संपर्क करके नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।